नमस्कार, मैं Sukriti Roy आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड अदाकारा श्रीदेवी के निधन के बारे में। जी हाँ, श्रीदेवी का निधन हो चुका है। चौवन साल की उम्र में उन्होंने दुबई के एक होटल में उनकी मौत हुई है। इससे जुड़े कई ऐसे वाक्य सामने आ रहे हैं जिसपे ये एक मिस्ट्री की तरह बनती जा रही है। जी हाँ, श्रीदेवी की मौत एक मिस्ट्री बनती चली जा रही है। इससे पहले हम आपको एक ताज़ा उनकी एक रिपोर्ट दिखाएंगे। जी हाँ, ये यू ए ई गवर्नमेंट की तरफ से रिलीज्ड एक पेपर है जिसमें उनकी डेथ के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन दी गई है। पहले आ, मीडिया में ये खबरें आ रही थी कि कार्डियक अरेस्ट की वजह से उनकी मौत हुई है, लेकिन अब ये खबर आ चुकी है, ये पुष्टि हो चुकी है पूरी तरह से पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स में कि एक्सीडेंटल ड्रॉनिंग की वजह से हुई है उनकी मौत। जी हाँ, उनकी मौत डूबने की वजह से हुई है। अनकॉन्शियसनेस के कारण वो डूब गई थी, बाथरूम में, बाथ टब में डूबकर हुई है उनकी मौत। आ, लेकिन सबसे बड़ा सवालों के घेरे में अगर कुछ है तो वो ये कि आपको अगर आ, दिखाती हूँ मैं कि एक्सीडेंटल ड्रॉनिंग, जी हाँ, अगर हम बात करें इस रिपोर्ट की तो इसमें एक्सीडेंटल ड्रॉनिंग जो कि लिखा गया है, यानी कि डूबने की वजह से उनकी मौत हुई है, लेकिन गवर्नमेंट, यू ए ई गवर्नमेंट की तरफ से ये लेटर आया है, एक्सीडेंटल ड्रॉनिंग की यहाँ पे स्पेलिंग गलत है। जी हाँ, ये एक ब्लंडर है जिसे कहेंगे गवर्नमेंट की तरफ से, और इतने इम्पॉर्टेंट रिपोर्ट में, इतने इम्पॉर्टेंट पेपर्स में इस तरह की स्पेलिंग मिस्टेक किस तरह से हो गई, इस पे भी एक सवाल खड़ा होता है। खैर, ये मुद्दा तो बना ही हुआ है कि एक्सीडेंटल ड्रॉनिंग की वजह से मौत हुई थी, जिसको हम पहले कार्डियक अरेस्ट बता रहे थे, क्योंकि कहीं ना कहीं ये खबर आ रही थी कि कार्डियक अरेस्ट की वजह से उनकी मौत हुई है। तो आ, शायद गवर्नमेंट की तरफ से ये पुष्टि होगी कि ये एक्सीडेंटल ड्रॉनिंग की स्पेलिंग किस तरह से गलत हुई है, हो सकता है। फिलहाल हम आपको ये बता दें कि श्रीदेवी का पार्थिव शरीर अभी भी भारत नहीं पहुंचा है। हो सकता है इसे और समय लगे, क्योंकि यू ए ई गवर्नमेंट या वहाँ की पुलिस अभी तक इस जांच में जुटी हुई है कि ये मिस्ट्री, ये Death Mystery बन चुकी है और इसी में जुटी हुई है कि आखिर उनकी मौत किन किन कारणों से हुई है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बने रहिए हमारे साथ।